क्या हाल है दोस्तों, welcome to C programming tutorials by LearningLad Education. और इस tutorial में हम लोग c pre processor के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे c preprocessor के साथ बिगिन करने से पहले मैं आप लोगों को ये सिखाना चाहता हूँ और ये दिखाना चाहता हूँ कि हमारा जो प्रोग्राम हम राइट करते हैं वो किस किस प्रोसेस को पार करने के बाद एग्जीक्यूटेबल बनता है। तो हम लोग एक टेक्स्ट एडिटर को यूज़ करके अपना सोर्स प्रोग्राम को राइट करते हैं और जो भी source code हम राइट करते हैं वो डॉट सी एक्सटेंशन का होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप लोगों का प्रोग्राम का नाम है हेलो, तो फिर आप लोगों को उसे हेलो डॉट सी एक्सटेंशन पे सेव करना पड़ता है और इसे हम लोग अपना source code भी कहते हैं। जब हम लोग अपने प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं तभी कंपाइलर जो है वो क्या करता है कि एक और प्रोग्राम को कॉल करता है कंपाइलेशन प्रोसेस से पहले, और वो प्रोग्राम है PreProcessor. ये PreProcessor जो है ये एक छोटा सा प्रोग्राम है जो हमारा source code को एज ए इनपुट लेता है और उसे प्रोसेस करने के बाद एक इंटरमीडिएट और एक एक्सपांडेड कोड को प्रोवाइड करता है एज अ आउटपुट। और ये एक्सपांडेड कोड जो है जो PreProcessor से बाहर आता है वो डॉट आई एक्सटेंशन का होता है। और ये जो एक्सपांडेड और द इंटरमीडिएट source code जो है ये अपना source code जो है उसका मॉडिफाइड वर्जन होगा। यहाँ पे अपना PreProcessor जो है वो कमेंट्स को पूरा निकालेगा और जो भी इंस्ट्रक्शंस हमने PreProcessor डायरेक्टिव्स के ज़रिए PreProcessor को दिया है उस सबको एग्जीक्यूट करेगा। तो ये मॉडिफाइड source code अपना PreProcessor जो है उसका आउटपुट है। और उसके बाद जो भी एक्सपांडेड कोड हमें मिलेगा वो कंपाइलर को जाएगा एज ए इनपुट और अपना कंपाइलर जो है उसे कंपाइल करके ऑब्जेक्ट कोड को जनरेट करता है। तो यहाँ पे आप लोग इस इमेज पे देख सकते हैं PreProcessor का आउटपुट। अगर आप लोगों का प्रोग्राम का नाम हेलो है तो हेलो डॉट आई आएगा और ये कंपाइलर पे जाने के बाद हम लोगों को ऑब्जेक्ट कोड मिलेगा जो डॉट ओ बी जे एक्सटेंशन का होगा। तो यहाँ पे हेलो डॉट ओ बी जे। और उसके बाद कंपाइलेशन प्रोसेस के बाद एक और प्रोग्राम कॉल्ड लिंकर हमारे ऑब्जेक्ट कोड जो कंपाइलर ने क्रिएट किया है उसे ऐसा इनपुट लेता है और ये एग्जीक्यूटेबल कोड को जनरेट करता है। ये लिंकर क्या करता है कि जो ऑब्जेक्ट कोड हमें मिला है उसे जो भी लाइब्रेरी फंक्शंस हमने अपने प्रोग्राम पे यूज़ किया है, फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने स्कैनएफ फंक्शन को यूज़ किया है और प्रिंटफ फंक्शन को यूज़ किया है तो उसके साथ लिंक करता है और उसके बाद एग्जीक्यूटेबल कोड को जनरेट करता है। तो ये सारे स्टेप्स को हमारे c program को पार करके जाना पड़ता है। तो अभी यहाँ पे इस वीडियो का मेन मतलब है PreProcessor का। तो यहाँ पे आप लोग एक और बार देख सकते हैं, PreProcessor हमारा source code को एज ए इनपुट लेता है और ये एक एक्सपांडेड और इंटरमीडिएट कोड को जनरेट करता है। और इस PreProcessor को हमारा कंपाइलर जो है वो कंपाइलेशन प्रोसेस से पहले ऑटोमेटिकली कॉल करता है। तो अभी मैं समझता हूँ कि आप लोगों को एक रफ आइडिया आया होगा कि PreProcessor क्या है। तो अभी what is a pre processor, जैसे इसका नाम इंडिकेट करता है ये एक PreProcessor है, जिसका मतलब है कि कंपाइलेशन प्रोसेस से पहले आता है ये। और जैसे मैंने बताया हमारा प्रोग्राम को एज ए source code लेता है और इंटरमीडिएट कोड को जनरेट करता है। और इसे कुछ लोग मैक्रो प्रोसेसर भी कहते हैं, क्योंकि ये हम लोगों को कुछ मैक्रोस को, आ, कुछ आइडेंटिफायर्स को हमारे प्रोग्राम पे डिक्लेयर करने के लिए अलो करता है और बहुत सारे ऑप्शंस भी देता है। उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट देखेंगे। और इसे कुछ लोग टेक्स्ट सब्सटीट्यूशन टूल भी कहते हैं, क्योंकि कुछ टेक्स्ट को ये रिप्लेस करता है, उसके उस सब के बारे में हम लोग देखेंगे। और उसके बाद हम लोग अगर देखें तो what is the use of this pre processor, pre processor का यूज़ क्या है। अगर हम लोगों को इस PreProcessor का मेन पॉइंट्स को निकालना है तो you know इसका यूज़ क्या है, तो ये हमें मैक्रोज को डिक्लेयर करने के लिए अलो करता है और ये प्री प्रोसेसिंग के वक्त उसे एक्सपैंड करता है, जिसके बारे में मैं नेक्स्ट tutorial पे डिटेल पे सिखाऊंगा। ये क्या होता है कि हमारे प्रोग्राम पे एक आइडेंटिफायर को क्रिएट कर सकते हैं और उसके जो वैल्यू हम लोग स्पेसिफाई करेंगे वो प्री प्रोसेसिंग के वक्त रिप्लेस हो जाएगा। अगर आप लोगों को अभी कंफ्यूज हो रहा है तो ज़्यादा सोचिए मत, क्योंकि क्योंकि नेक्स्ट वीडियो पे हम लोग जब इसके बारे में देखेंगे तो आप लोगों को पूरा समझ में आएगा। और उसके बाद एक और यूज़ है कि ये हमें कुछ फाइल्स को इंक्लूड करने के लिए भी अलो करता है। तो इससे क्या होता है कि आप लोग अपने source code जो है उसे मल्टीपल फाइल्स पे लिख सकते हैं और बाद में आप लोग उन सारे फाइल्स को एक फाइल पे इंक्लूड कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा यूज़ है और हम लोगों ने इसे ऑलरेडी हमारे प्रोग्राम पे यूज़ भी किया है। अगर आप लोग हमारे प्रीवियस प्रोग्राम्स देखें तो हम लोगों ने यूज़ किया है हैश इंक्लूड। ये हैश इंक्लूड जो है ये एक PreProcessor डायरेक्टिव है और एक PreProcessor कमांड है जो हमें फाइल्स इंक्लूड करने के लिए मदद करता है। और उसके बाद अगर इसकी यूज़ की बात करें तो ये हमें कंडीशनल कंपाइलेशन करने की फैसिलिटी देता है। ये कंडीशनल कंपाइलेशन क्या होता है कि आप लोग अपने प्रोग्राम को कुछ कंडीशन के हिसाब के साथ कंपाइल कर सकते हैं। और इसके बारे में मैं आप लोगों को डिटेल पे उस वीडियो पे सिखाऊंगा जहाँ पे हम लोग कंडीशनल कंपाइलेशन के जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसके बारे में देखेंगे। तो अभी हम लोग अगर कुछ और यूसेस की बात करें तो बहुत सारे मिसलेनियस डायरेक्टिव्स अवेलेबल है जो हमें सेवरल ऑप्शंस देता है। फॉर एग्जांपल आप लोगों को अगर आपका प्रोग्राम का नाम फाइंड आउट करना है तो उसके लिए भी एक मैक्रो है। और उसके बाद आप लोग date and time find out कर सकते हैं, लाइन नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है और उसके बारे में हम लोग डिटेल पे अपकमिंग ट्यूटोरियल्स पे देखेंगे।
तो अभी हम लोगों ने देखा है कि PreProcessor क्या है और उसका यूज़ भी क्या है। तो नेक्स्ट बात यह है कि हम लोग PreProcessor को कैसे इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं और कैसे हम लोग उसे हमारे प्रोग्राम पे यूज़ कर सकते हैं। PreProcessor को इंस्ट्रक्शंस देने के लिए हम लोगों को PreProcessor डायरेक्टिव्स और PreProcessor कमांड्स को यूज़ करना पड़ता है। ये PreProcessor कमांड्स और डायरेक्टिव्स जो है, ये हैश सिंबल से शुरू होता है। अगर आप लोगों ने हमारा प्रीवियस वीडियोस देखा है तो हम लोगों ने वहाँ पे पहले फाइल इंक्लूड करने के लिए hash include pre processor directive को यूज़ किया था। तो ऐसे बहुत सारे प्री प्रोसेसिंग डायरेक्टिव्स और प्री प्रोसेसिंग कमांड्स अवेलेबल है, जिसे यूज़ करके हम लोग PreProcessor को इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं। और नेक्स्ट tutorial से हम लोग एक एक इंस्ट्रक्शंस के बारे में डिटेल से देखेंगे। और इस c preprocessor डायरेक्टिव्स को हम लोग अपने c program के अंदर एक लैंग्वेज जैसा यूज़ कर सकते हैं। आ, कुछ लोग इसे c programming के अंदर एक और लैंग्वेज ऐसे भी कहते हैं। तो ये था दोस्तों इस वीडियो के लिए। Thank you for watching. और, और आप लोग मुझे यूट्यूब पे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जब भी मैं नए वीडियोस डालूंगा तो आप लोगों को एक नोटिफिकेशन मिलेगा। और आप लोग मुझे facebook पे लाइक भी कर सकते हैं facebook dot com slash learning lad और facebook dot com slash learning lad Hindi page पर। तो ये था दोस्तों once again thank you for watching और मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो पे मिलूंगा।